Hello to everyone, in this video we are going to discuss about the use of feedback for teacher self-improvement and curriculum revision तो देखो ये heading को पहले समझो फिर उसके अंदर की बाते समझेंगे क्योंकि heading से ही आपको आधी बाते पता चल जाएगी तो feedback का मतलब होता है comment जैसे photo को अपलोड करता है Facebook और WhatsApp पे तो हम लोग अपना comment देते हैं पोटो थड़ा गडबडी आ गया है तो हम लोग वही पे भी comment कर देते हैं मतलब comment मतलब क्या हम लोग अपना response दे रहे कि हमको वह वाला कैसा लगा feedback का मतलब भी वही होता है हम लोग अपना response देते हैं तो अगर पहला वाला गर वीडियो देखे हो कि तो वही पे हम लोग क्या कर रहे थे वही पे हम लोग एक चीज पढ़े कि जो teacher होते है teacher क्या करते है बच्चों का जो उनके बारे पर जो उनको information पता चलता है वो student को बता आते हैं वही पे मैं आपको एक example भी दी थी कि जैसे एक student है उसका concept clear है वो बहुत अच्छा भी पढ़ता है महनत भी करता है तो उसका handwriting बहुत ही खराब है तो teacher उस time क्या करेंगे student को feedback देंगे कि देखो तुम्हारा सब कुछ ठीक है तुम्हारा concept ठीक है तुम अच्छा feedback दे रहे हैं यही पे इस heading पे पूरा उसका उल्टा हो जाएगा यही पे student teacher को feedback देंगे कि कैसे उनके teacher पढ़ा रहे हैं अगर उनके teacher अगर कुछ अगर गड़बड कर रहे हैं तो वो बताएंगे अपने teacher को तो teacher फिर क्या करेगा जो student का feedback जो मिला होगा उसके उपर फिर व पता चल जाएगा teacher को कि उसका कौन-कौन सा गलती है तो वो अपना खुद का improvement करेगा and curriculum revision मतलब अगर syllabus पे ही अगर कोई गड़बड़ी है तो वो syllabus को change करेगा curriculum मतलब होता है आपका syllabus होता है class 6 का एक syllabus जो आपके class 6 पे ही खतम होता है तो curriculum मतलब होता है syllabus और जब कोई syllabus पे ही कोई problem होता है तब teacher को जब पता चलता है कि अरे यार मेरा पढ़ाई ठीक है पर syllabus पे ही गड़बड़ी है तो वो क्या करते है syllabus को फिर change करते है जो unnecessary जो chapter है उसको eliminate कर देते है और अगर कोई new information कोई up to date कोई information आया है तो उसको अपने syllabus पैड़ कर देते है तो ये बच्चों के feedback को लेने के बाद ही ये सारा को change होता है इस heading पर सिर्फ हम लोग ये पढ़ेंगे कि यहीं पर student लोग teacher को मतलब student teacher को feedback देगा ओके फिर teacher क्या करेगा उसी पर जो feedback मिले होंगे वहीं पर वो काम करेगा फिर वो अपने पढ़ाई अपना जो teaching style है उसको सुधारेगा और अगर curriculum पर ही अगर कोई problem है तो वो curriculum को change करेगा ओके धीरे धीर अगर आपको समझ में नहीं आए तो धीरे धीर आपको समझ में आ जाएगा ये पर क्या होता है student feedback has become the most widely used and is the source of information to evaluate and improve teaching effectiveness आप कितना अच्छा पढ़ा रहे हो वो आपको student के feedback से ही पता चलता है और ये एक बहुत ही म आपको पता चलेगा कि आप कितना अच्छा पढ़ा रहे हो और अगर आपका मतलब कोई गड़बड़ी है कोई weakness है तो आपको वो student ही बताते है कि नई sir आपका ये problem है आप थोड़ा उसको सुधार हो जैसे कुछ-कुछ teacher होते हैं बहुत fast बोलते हैं इतना जल्दी fast बोलते हैं और जैसे और एक आपको feedback मिला कि कुछ-कुछ teacher होते हैं ज्यादा blackboard और वो chalk ज्यादा use नहीं करते हैं तो इस time student बोल सकते हैं कि आप ऐसे मतलब से पढ़ाई मत करो उसे blackboard पे थोड़ा थोड़ा लिखो भी ताकि हमको समझ में आए और कुछ teacher ऐसे होते हैं कि diagram नहीं ब तो student ये भी feedback दे सकते हैं कि आप कुछ भी पढ़ा रहे हो तो उसका diagram आप खुद बनाओ ऐसे मत बोलो कि हमको कि वो books से देख लो तो ऐसे ऐसे feedback आपको classroom से मिल सकते हैं फिर अगर आपको कोई feedback मिल रहा है तो ऐसा ने कि दुखी मनाओ उस पे आप काम करो और जो problem है वो सु content करो उनको बोलो कि ये जो content है ये बच्चों के लिए ठीक नहीं है और अगर कोई unnecessary कोई syllabus है तो उसको eliminate कर दो ओके तो देखो just as student benefit in their learning जैसे हम लोग बच्चों को जैसे feedback देते थे फिर student क्या करता था फिर अपना problem को मतलब वो सुधारता था जैसे बच्चों कर एक बच्च सबोगा होता था जब हम लोग student को feedback देते थे तो student का learning improvement होता था और अगर हम लोग अगर teacher को feedback देंगे तो teacher क का teaching style improve होगा और अब teacher को feedback दिए तो teacher का teaching style है वो इंप्रूफ होगा तो देखो just a student benefit in the learning from teacher's comment on their paper and assignment teacher also makes use of feedback from student and benefit themselves by self-improvement जैसे ही student का benefit होता था जब teacher comment करते थे उसके उपर वैसे ही जब student comment कर रहे है teacher तो teacher का भी self-improvement होता है there are several sources of information that teachers can use to improve themselves बहुत सारे sources of information है मतलब बहुत सारे चीज से आप अपने teaching style को improve कर सकते हो कौन-कौन सा वो source है student feedback अगर आप अपनी teaching को सुधाना चाहते हो मतलब आप बहुत अच्छा पढ़ाना चाहते हो मतलब आप अपनी teaching style आपका जो teaching method है उसको improve करना चाहते हो ताकि लोग बोलें कि आप एक बहुत अच्छे teacher हो मतलब आप एक बहुत ही अच्छे मतलब प्रोफेशनल बनना चाहते हो तो आप कहां-कहां से information लाओगे मतलब आपको कैसे पता चलेगा कि मेरा गड़बड़ी कौन सा है क्योंकि खुद तो analyze तो सारा तो नहीं कर सकते न तो हम लोग कहां-कहां से वो information का जुगाड करेंगे तो पहला आपका है student feedback आप student को जाके पूछो कि आपको मेरा पढ़ाई कैसे लग रहा है फिर बच्चे फिर बोलेंगे कि नहीं sir आपका ये problem है फिर आप उसी फिर काम करो ताकि आपका जो teaching style है आप मतलब वो improve हो सके feedback from student has always played an important role in the maintenance of quality and standard in higher education feedback जो students सो मिलता है वो बहुती फाइदा होता है एक teacher के लिए feedback from student help to improve and refine teaching process जो student जो feedback देते है teacher को तो teacher का जो teaching process होता है वो improve भी होता है और वो धीरे-धीरे refine होते जाता है मतलब धीरे-धीरे जैसे हमारा sugar होता है एक refine वाला sugar मतलब वो बहुती white दिखता है मतलब वो बहुती soft दिखता है वैसे ही अगर आप अगर teacher को अगर feedback दोगे और अगर teacher उस feedback को positively लेगा, ऐसा ने कि मेरे बच्चे कैसे मेरे को बोलेंगे, अगर teacher अगर उसको positively अगर लेगा, तो teacher का जो teaching है, वो improve भी होगा और वो refine होगा, okay, receiving student, यहीं पर देखा और एक point है, receiving student feedback can help teacher know what they are doing that facilitate the learning of the student, जब teacher student से feedback लेता है, तब उसको यह पता चलता है कि क्या-क्या मैं extra चीजे करूँ, ताकि बच्चों का जो learning है, वो और improve हो सके, क्योंकि अगर teacher अगर अच्छा पढ़ाएगा, तो बच्चे का जो learning है, वो तो improve होगा ही होगा, okay, then है, आपका देखो यहीं पर और एक point है, two useful method of getting information from student, आपका पहला है, get return feedback, आप बच्चों को यह भी बोल सकते हो, कि मेरा जो-जो problem है, या जो-जो strength है, वो सारा मुझे एक जगह लिख के दो, देखो feedback का मतलब होता है, सिप गलतिया नहीं, गलती और strength, दोनों को बोलना है, okay, जैसे बच्चे को अगर आप बोल रहे हो, क सिप आप गलती ही बताओगे, मतलब जो positive है, वो भी बताओगे, और जो negative है, वो भी बताओगे, okay, ये वाला confuse मत होना, कि feedback मतलब सिप गलतिया ही होती है, feedback का मतलब होता है, दोनो positive और negative, okay, तो आप बच्चों को बोल सकते हो, कि जो, मतलब feedback है, आप मुझे एक जगह लिख क को जाके बोलोगे कि आपको मेरा class कैसा लगता है, और कौन सा चीज आपको मेरा अच्छा बिल्कुल भी नहीं लगता है, और क्या क्या आप change करने के लिए आप suggest करना चाहते हो, वो मुझे सारा एक जगह पे लिख के दो, okay, देखो heading ही आपका get written feedback, आपको teacher, सरी, आपको student ल इस chapter का heading था, using feedback for teacher self improvement and curriculum revision, तो teacher feedback को use कैसे करेगा, ताकि उसके teaching style पे improve हो सके, और उसका जो curriculum है, उसको कैसे वो change कर पाएगा, अगर उसके curriculum पे भी अगर कोई गड़बड़ी है, तो teacher चाहे कितना भी अच्छे method से पढ़ा ले, बच्चे को कोई फाइदा नहीं होगा, तो अपना जो curriculum है, उसको भी change कर सकता है, curriculum मतलब है आपका syllabus, हर एक का एक syllabus होता है, आपका classics का एक syllabus होगा, आपका b8 का भी एक syllabus होता है, तो यहीं पे है आपका self reflection, मतलब एक teacher खुद भी, मतलब उसको भी, खुद भी अपना inspection कर सकता है, कि वो कितना class पे अच्छा पढ़ाता है कि वो खुद भी अपना जाच पढ़ाल कर सकता है, वो होता है आपका self reflection, तो keeping a teaching journal can be a useful tool to help teacher reflect on their teaching, अगर एक teacher अपने पास एक teaching अगर journal भी रखेगा, तो उसको खुद को भी पता चलेगा कि वो कितना अच्छा पढ़ा रहा है class पे, उसका कोई improvement हो रहा है या फिर नहीं हो र लगते हैं, जैसे रात को सोने से पहले लिखते हैं, उनका पुरा जो दिन भर का experience होता है, वो लोग वहीं पे लिखता है, जैसे कोई बच्चा लिख रहा है कि मैं सुभा जल्दी नहीं उठता हूँ, और मैं कल से जल्दी जल्दी उठूँगा, और फिर next पे वो फिर चीज अगर अपने daily life पे अगर implement किये हो, तो वो भी लिखते हो, और उसका कोई अगर experience हुआ, अगर कोई अच्छा experience है, वो भी लिखते हो, अगर कोई बुरा experience है, ये भी लिखते हो, कि आज मैं जैसे, आप अगर आज सुभा बहुत जल्दी उठ गए, तो आपको लगा कि ये एक अच्छी आदत है, पर मैं जब भी सुभा जल्दी उठ रहा हूँ, तो मुझे दो बहर को बहुत नीदा आ रहा है, और मैं दो बहर पे बहुत टाइम सो जा रहा हूँ, तो वही पे आप अपना ये भी लिख सकते हो, कि इसका एक बहुत ही negative भी है, तो मतलब आपका जो पूरा experience है, एक दिन का वाप, वही पे लिखते हो, तो अगर teacher भी अगर अपने पास एक teaching, अगर journal रखेगा, जैसे मतलब एक दिन पे वो क्या-क्या पढ़ाई, और कोई नया teaching method, अगर class पे अगर implement भी किये है, तो student को वो कैसा लगा, अगर अच्छा लगा, तो वही पे अगर आपके साथी भी आपको बता सकते हैं कि आप कितना अच्छा पढ़ा रहे हो, अगर आपके साथी अगर बोले कि आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, तो आप फिर क्या करोगे, आपका teaching style इंप्रूब होगा, आप जो style पे पढ़ा रहे हो, फिर आप उसको और इंप् तो फिर आप क्या करोगे, अपना फिर improvement करोगे, तो आपके साथी भी आपको feedback दे सकते हैं, तो आपके साथी आपको कैसे feedback देंगे, जैसे आप अपने classroom पे पढ़ा रहे हो, और किसी को ऐसे ही बोल दिये, कि मतलब कोई बहार का कोई लड़के को बोल दिये, कि आज मैं जो क्लास पे पढ़ाऊंगा, उसको सारा एक फोन पे शूटिंग कर लेना, तो जब वो जो शूट का जो वीडियो होगा, आप अपने साथी को दिखा सकते हो, कि देखो मैं ऐसे पढ़ाता हूँ, और अगर तुमको कोई problem है, या तुम्हे असे लगता है कि ये teaching पे कोई improve होना चाहिए, वो मुझे बताओ, तो जैसे आप मालो कि आप classroom पे ज़्यादा कोई blackboard यूज नहीं करते हो, तो अगर आपके peer को, मतलब आपके साथे को ये लगा, कि आप ज़्यादा blackboard यूज नहीं करते, तो वो ऐसे feedback दे सकते हैं, कि तुम थोड़ा blackboard भी यूज करना, क्यों अगर आपको, अगर अपने साथे का अगर सुझाओ, अगर अच्छा लगा, तो फिर आप क्या करोगे, next जब भी पढ़ाओगे, तो आप blackboard और chalk का यूज करोगे, तो ऐसे आप अपने साथे का भी response ले सकते हो, और अपने आपको improve कर सकते हो, तो देखो, यहीं पे एक बह improvement of teaching skill, देखो, यहीं पे क्या लिखावा है, यह एक opportunity भी provide करता है, जहां पे जो good value होता है, वो spread होता है, disseminate मतलब spread होता है, जैसे आपका साथी आपको कुछ अपना वीडियो दिखाया, जैसे यह आप हो, और रुको, एक पर मैं अच्छे से बना दे रही हूँ, यह मान दो आप हो, यह आपका साथी है, तो आपका साथी आपको एक वीडियो दिखाया, कि देखो, मैं ऐसे पढ़ाता हो, तो आप उसके वीडियो पे देखे कि वो बहुत अच्छा-च्छा material यूज़ करके पढ़ा रहा है, जब भी कुछ चीज पढ़ा रहा है, उसका कोई real life वाला तो आप यह ऐसे कोई model या कोई चीज जैसे लाके पढ़ा होगे, जैसे कोई chart paper ले आके पढ़ा दिये, कोई model ले आए, जैसे science का कोई पढ़ा रहे हो, तो कोई specimen लाके कोई पढ़ा दिये, तो अगर आपको उसका अच्छा लगा, जो good value है, अगर उसका अच्छा लगा, त फैलता चला जाएगा, तो यह आपकी peer observation से ही मिलता है, ओके, देन आपका है, consultation with a staff member, जब हम लोग ने staff member से consult करते हैं, कि मैं कितना अच्छा पढ़ाता हूँ, और वो लोग जब हमें एक review देते हैं, वो एक बहुती अच्छा tool होता है, अपना teaching style को improve करने का, ओके, observation are most effective and approach is a collaboration mean to benefit all involved, तो observation एक बहुती effective होता है, क्योंकि हम लोग दुसरों का teaching method देखते हैं, फिर दुसरे वाला फिर हमारा देखता है, तो वही पर क्या होता है, हमारे बीच पर collaboration होता है, कि तुम्हारा teaching style अच्छा है, तो जो अच्छा होता है, वो फैलता है, और जो बुरा होता है, तो फिर teacher को लगता है, आरे मैं अच्छा सा नहीं पढ़ा रहा हूँ, अब मुझे थोड़ा आपने आपको improve करना है, तो हम लोग अपने जब staff member, अपने peer, अपने colleagues के साथ, जब हम लोग अपना teaching method को share करते हैं, हम लोग उनको जब अपना teaching method बताते हैं, तो वही से भी एक teacher अपने आपका teaching method है, उसको improve कर सकता है, ओके, और यह जो है ना, मतलब peer का feedback लेना, student का feedback लेना, यह सबसे cheap और easy, मतलब terms होता है, अपने आपको improve करने का, यहीं पे कोई पैसा वैसा नहीं लगता, आप बच्चों को बोलो, कि आपको कैसा मेरा पढ़ाई लग रहा है, मेरे को बता, तो यहीं पे कोई पैसा नहीं लग रहा है, यह सबसे cheap और effective way है, अपना teaching method को improve करने का, देना आपका curriculum revision, curriculum मतलब है आपका syllabus, तो देखो हर एक सिलाबस होता, आपका 23rd semester का एक सिलाबस है, 2nd semester का एक सिलाबस है, तो माल लो, अगर आपका syllabus पे ही कोई गड़ बड़ी है, तो teacher चाहे जितना भी method, अच्छे method से पढ़ाए, आपको कोई फाइदा नहीं होगा, तो अगर बच्चे को अगर लग रहा है कि कोई content पे ही गड़ बड़ी है, कोई syllabus पे ही गड़ बड़ी है, तो आप क्या करोगे, आप अपने administrator, क्योंकि curriculum revision है, मतलब छोटी बात नहीं है ऐसे आप खुद ऐसे change नहीं कर सकते है, curriculum change करने के लिए आपको थोड़े higher authority के पास थोड़ा जाना पड़ सकता है, और वहीं पे बहुत सारी meeting होते है, बहुत सारी discussion होता है, उसके बाद ही कोई syllabus change होता है, आप ऐसे मन में ऐसे syllabus change नहीं कर सकते हो, हाँ, आप बच्चों का feedback लिए कि आप बोल सकते हो, कि ये वाला जो chapter है, ये बच्चों का कोई फाइदा नहीं हो रहा है, और आप इस syllabus को हटा दो, होता है आपका बहुत बार ऐसे seated हो गया, कोई CSIR, UGC net का exam होता है, वहीं पे syllabus change हो जाता है, तो वो syllabus change क्यों होता है, student का feedback लेके ही वाला change होता है, ऐ वो जब भी change होता है, बहुत ही formal way पे change होता है, तो curriculum revisions means making the curriculum different in some way, मतलब जो syllabus होता है, curriculum revision का मतलब होता है, जो curriculum होता है, उसको हम लोग थोड़ा बहुत उसको थोड़ा different बना देते है, to give it a new position or new direction, उसका थोड़ा position या उसका जो दिशा होता है, उसको थोड़ा change कर देते है, this often means alteration to its philosophy by way of its aims and objective, alteration का मतलब change कर देना, मतलब उसका direction, उसका position, उसका way, सारे को change कर देना, करिकुलम इचे runway for attending goals of education, करिकुलम क्या है, ये एक runway है, मतलब आपका एक road है आपके goal को पहुँचने के लिए, sorry, यहीं पे आपका है, ये आपका runway है, मतलब ये आपका road है, तो ये आपका goal है, अगर आप अपना goal को अगर पाना चाहते हो, तो आपको इस runway पे, इस रास्ते पे आपको जाना ही होगा, इस रास्ता क्या है, आपका curriculum, जैसे आपको 10th class पे अच्छा marks लाना है, तो आपका 10th का जो सिलाबस है, वो आपको पढ़ना होगा अच्छे से, तभी आ आप जो सोच रहे हो, ना कि 10th पे अच्छा marks लाँगा, तभी आप उस goal को आप achieve कर पाओगे, इसलिए बोला है कि curriculum is runway for attaining goal of education, it is considered as a blueprint of an educational program, इसको blueprint भी बोला जाता है, the basis for any measure curriculum change is significantly to improve the existing curriculum, जब भी कोई curriculum revision होता है, उसका मतलब है, जो exist कर रहा है, मतलब अभी जो सिलाबस है, उसको थोड़ा improve करने के लिए ही curriculum revision किया जाता है, obviously ये तो एक सची बात है, वरना curriculum revision क्यों होगा, जब आपको ये लगेगा कि जो exist कर रहा है, मतलब जो अभी है, वो थोड़ा अच्छा नहीं है, अगर उसको अगर improve करना है, उसी के लिए ही हम लो curriculum revision करते है, the process of curriculum changes helping the assessment of future, जैसे जैसे ही आपका curriculum change होता है, वैसे ही जो teacher का, जो assessment का जो process होता है, वो भी change हो जाता है, क्योंकि जो हमारा assessment जो teacher लेते हैं, मतलब जैसे आपका exam करवाते हैं, कोई quiz करवाते हैं, ये सारे आपके assessment के अंडर जाते हैं, तो ये जो assessment होता है, वो आपके content, मतलब आपके syllabus के recording ही होता है then है आपका the development of curriculum is never a completed project तो देखो जो आपका जो curriculum का जो development होता है ये ऐसा नहीं कि एक बार अगर change हो गया तो मतलब हजार साल वही रहेगा तो ये कोई completed project नहीं है कि मतलब एक बार आप classics का सिलावस बना लिए तो ये अभी 2-3 हजार का साल का चलेगा मतलब इसको मतलब regularly उसको थोड़ा change करना होता है regularly मतलब ऐसे ने कि हर की साल पर उसको change करो अगर जरूरत पढ़ा तो हर एक साल पर change करो अगर नहीं जरूरत पढ़ा ज़ादा तर ये एसा change नहीं होता है 5-6 साल पर एक बार चेंज होता है जब रिवाइज होता है उसके क्या क्या रीजन हो सकते है जब कोई हम लोग करिकुलम रिविजन करते हैं तो बच्चों के नीड मतलग उनका नीड उनके इंट्रेस्ट के अकॉर्डिंग ही हम लोग तो हम लोग क्या करते है उसको चेंज कर देते है जो बच्चों को अच्छा नहीं लगता है तो हम लोग इंट्ड़ेस प्रांच है जैसे है microbiology, microbiology सायद सब कोई जानते भी होंगे, microbiology वही पर बहुत छोटे-छोटे microorganisms के बारे पर पढ़ते हैं, virus के बारे पर पर पढ़ते हैं, तो देखो अभी जो microbiology के student है, अभी उनके लिए एक नया chapter आगया coronavirus, तो coronavirus क्या है, यह अभी एक latest chapter है, तो यह microbiology के जो course है, वही पर add करना ही चाहिए, ताकि जो coronavirus है, उसके बारे पर microbiology student जान सके, तो जो latest information, जो latest update होता है, वो आपके syllabus पर add हो जाता है, और जो unnecessary data होते हैं, वो आपके eliminate हो जाते हैं, तो based the new curriculum pattern on the ground of sociological, technological and psychological aspect, जब भी कोई new curriculum होता है, वो आपके sociological, technological and psychological aspect को लेके ही ये curriculum भनाया जाता है, then आपका है stages in the curriculum revision process, तो curriculum जब revise करने का होता है, तो कैसे करते हैं, तो देखो मैं पहले से भी बोल दी हूँ कि ये ऐसा नहीं कि आपको अगर ये लगा कि बच्चों को अच्छा नहीं लगा, तो syllabus जब change होता है, तो ऐसा ही मतलब एक teacher आपके directly उसको syllabus पे change नहीं कर पाएगा, उसके बहुत ही formal discussion होते हैं, बहुत सारे formal meetings होते हैं, उसके बाद ही एक syllabus change होता है, करिकुलम revision ऐसे कोई मतलब आसान नहीं है, मतलब teacher को जो अच्छा नहीं लगेगा, वो ऐसे eliminate नहीं कर सकता है, उसके लिए बहुत सारे formal meeting, formal discussion होते हैं, उसके बाद ही change होता है, तो जब ये जो curriculum revision होता रहता है, तो पहला step आपका क्या है, तो पहला क्या देखके ही curriculum change होता है, तो पहला क्या करते हैं, जो आपके current है, मतलब आपका current syllabus क्या है, जो अभी आप use कर रहें, जैसे आप चाहते हो, जैसे आपके student बोले, कि आपका जो classes का जो एक एक chapter है, वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, sir please आप उसको बोलो कि वो delete करते हमारे syllabus पे, तो आप फिर क्या करोगे, आप अपने administrator, अपने higher authority से बात करोगे कि बच्चों को अच्छा नहीं लग रहा है, फिर वो लोग क्या करेंगे, फिर और कुछ authority को फिर बोलेंगे, तो last पे क्या होता है, तो जो बड़े-बड़े authority होता है, जो मतलब really, जो one से tenth class तक का syllabus को control करते हैं, फिर वो लोग बैठते हैं एक जगा, फिर वो लोग क्या करते हैं, student का बहुत सारे का feedback लेते हैं, और अगर उनको लगा कि सच्ची में कोई syllabus भी कोई गड़ बड़ी है, तो वो लोग फिर क्या करते हैं, current syllabus, जैसे आप six class का syllabus को आप change करना चाते हो, तो आप फिर क्या करोगे, जापका current syllabus है, उसको पहले लाओगे, आपका current objective क्या है, उसको पहले देखोगे, फिर क्या करोगे, six class का जितना भी syllabus था, उसके जब हम लोग पढ़ा रहे थे, उसको कौन-कौन सा material support कर रहा था, उसको भी पढ़ोगे, मतलब पहला, मतलब जो आपके पास है, उसको पहले देखोगे, फिर आप क्या करोगे, the map is then compared to the grade level, जैसे आपका ये current है, current syllabus है, फिर आप क्या करोगे, जो आपके expectation है, मतलब ये chapter delete कर देना चाहिए, इनसे बच्चों को कोई फाइदा नहीं होता है, मतलब फिर क्या करोगे, अपना expectation फिर लिखोगे, फिर अपना जो standard जो बनाए होगे, उसको लिखोगे, फिर इन दोनों के बीच पे आप compare करोगे, कि हमारा current syllabus क्या है, और हमारा उदेश क्या है, मतलब हम लोग क्या change करना चाहते है, उसका expectation क्या है, इन उनों के बीच पे आप compare करोगे, फिर आपका थर्ड है, based on analysis of this comparison phase, revised curriculum is developed to reflect updated expectation, फिर क्या होता है, हम लोग जो अपना current syllabus को जो change करना चाहते हैं, उसको compare करते हैं, और फिर एक revised curriculum, मतलब उसके थोड़ा change range करके, उसको थोड़ा update कर देते हैं, जो आपके update expectation को meet कर पाए, जब एक नया curriculum जब बन जाता है, तब हम लोग क्या करते हैं, teacher को बोलते हैं, कि ये पढ़ा के देखो, मतलब आपको अच्छा लग रहा है या नहीं, क्योंकि अगर teacher को ही अगर वो नया वाला अगर curriculum अगर अच्छा नहीं करते हैं, कि उनको वो जो new जो सिलाबस है, उनको कैसे लगा, और अगर वो लोग अगर बोले कि नहीं, sir, सब कुछ ठीक है, और ये जो new जो सिलाबस है, वो बहुत ही अच्छा है, उसके बाद ही एक decision लिया जाता है, देखो, last step है आपका, एक determination is made, मतलब last एक conclusion आया जाता है, कि अच्छा, आपका six class का सिलाबस यहीं है, उके, तो I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, so thank you